मैंने मान्ये मुख्यमंत्री जी को पत्र लिखर ये निविदन किया है कि हॉस्पिटल्स में कई पेशन्ट एडमिट होने के बाद सस्पेक्टेड कुविड इस प्रकार की उनकी इंट्री की जाती है किन्तु उनका समय पर स्वयाब नहीं लिया जाता और उनकी मुख्यू के बाद उनकी बॉडी सस्पेक्टेड कुविड के नाम से ही रिलिस की जाती है मैंने दो उधारन उनको दिये है कि किस प्रकार से पेशन्ट को एडमिट करने के बाद सस्पेक्टेड कुविड लिखा जाता है swab लिया जाए ऐसा advisory दी जाती है isolation ward में रखा जाए ऐसे advisory दी जाती है और उनके मुर्त्यू के बाद उसको non-covid इस प्रकार से treat करके suspected covid लिखा जाता है क्योंकि उनका swab ही नहीं लिया जाता मुख्यमंत्री जी को मैंने दो case papers बेजे हैं जिसमें patient को admit करते समय suspected covid लिखा गया उनके advisory में swab लिया जाए isolation में admit किया जाए ऐसा लिखा गया और एक patient तो 4 दिन hospital में रहा और उसकी मौत हो गई फिर भी उसका swab नहीं लिया गया और बाद में मरने का कारण ये वापिस suspected covid लिखकर उसकी body release कर दी गई और ऐसी एक ही hospital की 44 cases मेरे पास है और अलगलग hospitals की मिला के करीब 100 cases ऐसी है कि जिसमें इस प्रकार से body release कर दी गई है इस प्रकार की कारेपद्दती से भले ही covid से मरने वालों की संख्या में कमी दिखाई देती है किन्तु उससे कई सवाल खड़े होते हैं सबसे पहले तो चुकि non-covid body के रूप में इस body को release किया जाता है तो उसके अंत्य संसकार भी non-covid body की तरही किये जाते है साथ साथ covid patient के घर के लोग या contact के लोग इनको हम लोग high risk contact मानते है और उनको quarantine करते है लेकिन चुकि इनको non-covid माना जाता है तो घरवालों को न quarantine किया जाता है न उनकी कोई test की जाती है और इसके चलते शायर बिना चाहते हुए भी उन घरवालों के माध्यम से covid फैलने की एक possibility तयार हो जाती है मैंने ये निविदन किया है कि protocol का पूरा पालन किया जाए जैसे ही patient admit होता है उसका swap test किया जाए और साथ साथ इससे पहले जो bodies release हुई है ऐसे लोगों के घर के लोगों को या close contact को trace करके उनका quarantine करना और उनकी test करना ये भी कारवाई की जाए